Prime Time bulletin के प्रायोजक हैं।
Earth Skin and Fitness Center.
Bharat का पहला व एकमात्र Q A I accredited centre.
U S F D A and European Union approved equipments. Earth Building, Madhuban, Udaipur.
नमस्कार, मैं हूं अब्बास अली रिजवी और आप देख रहे हैं न्यूज़ इक्यानवे राजस्थान। न्यूज़ इक्यानवे के Prime Time बुलेटिन में आपका स्वागत है। प्रदेश और संभाग की ताज़ा तरीन खबरें देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। आइए खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक बार नजर डालते हैं अभी तक की टॉप हेडलाइंस पर।
GITS, your pathway to bright future. Experience a new era in technical education. Building excellence for building a future. Geetanjali Institute of Technical Studies, Airport Road, Dabok, Udaipur, Rajasthan.
Banswada में बड़ा स्टाम्प घोटाला आया सामने, पांच करोड़ तेईस लाख अट्ठासी हजार के स्टाम्प गायब, दो लोग हिरासत में। मजदूरों के हक की आवाज बुलंद करते हुए संगठनों ने निकाली रैली, शोषण होने और आवाज दबाने का लगाया आरोप। फतेह सागर झील में युवती ने लगाई छलांग, शव की शिनाख्त के प्रयास में जुटी पुलिस। और जेके टायर प्रबंधन के खिलाफ इंटक ने खोला मोर्चा, हक की आवाज उठाने पर मजदूरों को डराने, धमकाने और झूठे मुकदमे दर्ज कराने का आरोप। आइए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले नजर डालते हैं मजदूरों से जुड़ी खबर पर। एक मई बुधवार को मजदूर दिवस के मौके पर केंद्रीय श्रमिक संगठनों की समन्वय समिति की ओर से एक रैली निकालकर मजदूर एकता का संदेश दिया गया। इस संदेश के साथ लाल झंडे और मजदूरों की हक की आवाज बुलंद करते हुए कई मजदूर और उनके संगठनों से जुड़े हुए लोग जिला कलेक्ट्रेट पहुंचे, जहां पर मजदूरों के हितों की पैरवी की गई। इस दौरान बड़ी संख्या में मजदूर संगठनों के प्रतिनिधि भी मौजूद थे। बाद में जिला कलेक्टर को प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा गया और बताया गया कि मजदूर दिवस के इस मौके पर मजदूरों के हक की बात बुलंद करने के लिए वे यहां पहुंचे हैं। उनका कहना है कि कई कानूनों में हुए बदलाव के चलते मजदूरों के हितों पर लगातार कुठाराघात हो रहा है। महंगाई और बेरोजगारी चरम पर है। ऐसे में मजदूर अपनी जिंदगी भी सुकून से नहीं जी पा रहा है। मजदूर हितों की पैरवी में निकाली गई इस रैली में शामिल लोग हाथों में लाल झंडे लिए हुए चल रहे थे। मजदूर हितों की पैरवी के नारे लगाते हुए ये लोग टाउन हॉल से रैली के माध्यम से निकले थे, जो सूरजपोल, बापू बाजार, दिल्ली गेट होते हुए जिला कलेक्ट्रेट पहुंचे, जहां उन्होंने मजदूर हितों की आवाज़ बुलंद करते हुए नारे लगाए और मजदूरों की आवाज़ दबाने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की गई। इस दौरान वहां मौजूद सी टू के जिला संयोजक और पूर्व पार्षद राजेश सिंघवी ने बताया कि वर्तमान दौर में मजदूरों के शोषण की इंतहा हो चुकी है। श्रम कानूनों को ऐसा बना दिया गया है कि मजदूर का चारों ओर से शोषण होने के बावजूद वो अपने हक की आवाज़ बुलंद तक नहीं कर पा रहा है। उन्होंने कहा कि आज महंगाई और बेरोजगारी चरम पर है, इसके बावजूद मजदूर अपनी जिंदगी सुकून से नहीं जी पा रहा है। राजेश सिंघवी ने बताया कि आज महंगाई और बेरोजगारी चरम पर है, वहीं पर मजदूर दिन रात मेहनत करने के बावजूद अपनी जिंदगी सुकून से नहीं जी पा रहा है। मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री के नाम सौंपे गए ज्ञापन में बताया गया कि मजदूरों के हित लगातार प्रभावित हो रहे हैं, पूंजीपतियों द्वारा उनका लगातार शोषण किया जा रहा है, व्यवस्थाएं लगातार क्रूर होती जा रही है। उन्होंने कहा कि समाजवादी व्यवस्था को समाज में कायम करना होगा, तभी मजदूरों के हितों की सुरक्षा हो पाएगी। ज्ञापन में बताया गया कि केंद्र सरकार की ओर से शोषण की नीति अपनाई जा रही है, महंगाई और बेरोजगारी चरम पर है, सार्वजनिक क्षेत्रों का निजीकरण किया जा रहा है, कानूनों में बदलाव के चलते किसानों की समस्याओं का समाधान भी नहीं हो पा रहा है, श्रमिकों की समस्याओं का शीघ्र निस्तारण करने के लिए मांग की गई है। साथ ही राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपते हुए उनके हितों की पैरवी की मांग की गई है।
दरअसल ये दिन जो है पूरी दुनिया के जो पूंजीपति है और पूंजीपति परस्त जो सरकारें हैं उनको चुनौती और चेतावनी देने का भी दिन है कि चाहे कुछ भी हो जाए, एक दिन इस दुनिया में और इस देश में मजदूर किसानों को राज आएगा, मेहनत कशों का राज आएगा। हम लोग देखते हैं लगातार अमीर अमीर होता जा रहा है, गरीब गरीब होता जा रहा है और ऐसी तरह से क्रूर दुनिया बन रही है, तो हर घर तबाही में उस कारण से जा रहा है। इसलिए जब तक समाजवादी समाज व्यवस्था नहीं आएगी, जब तक मजदूरों के हाथ में राजनीतिक सत्ता नहीं आएगी, मुझे लगता है, और ये मई दिवस का संदेश है कि मजदूर वर्ग अपने हाथ में सत्ता को कायम करेगा और इस दुनिया को और इस देश को बेहतर और स्वर्ग बनाएगा। आज हम लोग जो विभिन्न ट्रेड यूनियन के जो साथी हैं, टाउन हॉल से निकल के रैली के रूप में कलेक्ट्री आए और माननीय प्रधानमंत्री और माननीय मुख्यमंत्री के नाम पर ज्ञापन देकर ये मांग करी कि मजदूरों पर अत्याचार बंद करे। इस देश को और इस दुनिया को मजदूर किसानों ने बनाया है और आज हम लोग उदयपुर की आम जनता और मजदूरों को भी बधाई देते हैं कि इस दिन को उत्साह के साथ मनाएं और ये प्रण ले कि हम लोग पूंजीवाद को बर्दाश्त नहीं करेंगे।
जो अंग्रेजी हुकूमत के समय में जो कानून बने थे लेबर एक्ट वाले, वो कानून भी वर्तमान वर्तमान में इन यह सरकार द्वारा ख़त्म किए जा रहे हैं। जैसे चवालीस श्रम कानून कोड थे, उनको ख़त्म करके चार श्रम कानून में तब्दील किया गया है। हमारा Trade Union Act nineteen twenty six, Industrial Dispute Act nineteen forty seven, वेज अधिनियम उन्नीस सौ छियालीस और इसके अंदर कई सारे हमारे जो अधिकार थे वो कारपोरेट प्रस्त सरकार ने उनको ख़त्म कर दिए। पहले कारखाने के अंदर तीन तीन सौ मज़दूरों को, जो मज़दूर सौ मज़दूर होते थे तब भी वो कारखाना चालू रहता था, लेकिन अब तीन सौ मज़दूर के होने पर भी उसको बंद कर सकते हैं कारखाना मालिक। उसके ऊपर न कोई कोर्ट है, न सरकार की तरफ से कोई प्रोटेक्शन है। तो इस तरह से ये काले कानून हमारे खिलाफ बनते जा रहे हैं, उसके लिए हम ये संघर्ष कर रहे हैं।
The Scholars Arena, an English medium co-education senior secondary school, pre-nursery to twelfth, affiliated to C B S E, well-equipped physics, chemistry, biology and computer lab, up to second standard, no school bags, no homework, air-conditioned pre-nursery and nursery classrooms, enabling child to speak fluent English, ensure the best English speaking environment, well-equipped indoor and outdoor game facility. School also ensure full security while pick and drop your child. The Scholars Arena English Medium Senior Secondary School, Savina Bypass, Sector nine, Hiran Magri, Udaipur. Our second branch, New Swami Nagar, one hundred feet Road, Tekri Madadi Link Road, Udaipur.
आइए नजर डालते हैं राजसमंद में। राजसमंद की जेके टायर फैक्ट्री के मैनेजमेंट के खिलाफ इंटक के कर्मचारियों ने मोर्चा खोल दिया है। मजदूरों का कहना है कि हमारे एग्रीमेंट को लगातार डिले किया जा रहा है। अब तक पंद्रह महीने बीत चुके हैं और हमारी समस्याओं पर कोई सुनवाई नहीं की गई है। उनका कहना है कि मजबूर होकर हमें सड़कों पर उतरना पड़ा है और अपनी हक की बात जब मैनेजमेंट्स के सामने की गई तो उनके द्वारा हमें डराया धमकाया जाने लगा। इतना ही नहीं, मैनेजमेंट के द्वारा उनके ऊपर झूठे मुकदमे करने झूठे मुकदमे लगाने का प्रयास करने का आरोप भी लगाया गया है। मजदूरों की हक की आवाज़ बुलंद करने के लिए जिला कलेक्ट्रेट को जेके टायर मैनेजमेंट के खिलाफ शिकायत की गई है। राजसमंद की जेके टायर फैक्ट्री के मैनेजमेंट के खिलाफ इंटक के कर्मचारियों ने प्रबंधन पर जानबूझकर उन्हें प्रताड़ित करने और उनके अधिकारों का हनन करने का आरोप लगाया है। जिला कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन करते हुए इंटक यूनियन अध्यक्ष और नगर परिषद राजसमंद के उपसभापति चुन्नीलाल पंचोरी के नेतृत्व में सभी मजदूरों ने कलेक्ट्रेट पर अपनी आवाज़ बुलंद की, जहां उन्होंने बताया कि शांतिपूर्ण तरीके से हम अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन करने के लिए यहां पहुंचे हैं। उन्होंने अपनी बात रखते हुए कहा कि हम अपनी हक की आवाज़, हम अपने हक की बात मैनेजमेंट के सामने रखने गए थे, लेकिन इस दौरान हमें डराया धमकाया जाने लगा। इतना ही नहीं, हम पर झूठे मुकदमे लगाने का प्रयास भी किया गया। उन्होंने बताया कि जेके टायर के मैनेजमेंट के अधिकारियों की हठधर्मिता के चलते लगभग दो हज़ार से भी ज्यादा मजदूर परेशान हो रहे हैं। ऐसे में कंपनी से जो मजदूर रिटायर हो रहे हैं उन्हें भी एक से डेढ़ लाख रुपए का नुकसान हो रहा है। उन्होंने जेके टायर फैक्ट्री के मैनेजमेंट के खिलाफ कार्रवाई करने और मजदूरों के हित की पैरवी करने की मांग की है।
मजदूर मजदूर दुनिया भर के मजदूरों, दुनिया भर के मजदूरों, दुनिया भर के मजदूरों।
Amar Ashish hospital and test tube baby centre Udaipur, जहां आधुनिक तकनीक से मिलता है निसंतान दंपतियों को संतान सुख। तो आज ही डायल करें अपनी खुशियों का नंबर शून्य दो नौ चार दो चार दो नौ शून्य चार चार।
आइए रुख करते हैं banswada जिले का। banswada कोष कार्यालय में बड़ा स्टाम्प घोटाला सामने आया है। इस घोटाले के उजागर होने के बाद एक कर्मचारी को निलंबित कर दिया गया है। साथ ही एक स्टाम्प वेंडर के साथ दो लोगों के खिलाफ एफ आई आर भी दर्ज कराई गई है। ये घोटाला फिलहाल पांच करोड़ तेईस लाख अट्ठासी हजार पांच सौ ग्यारह रुपए का सामने आया है। सरकार को चपत लगती हुई दिखाई दे रही है इस मामले में। बहरहाल इस पूरे मामले की जांच की, की जा रही है। बताया जा रहा है कोषाधिकारी ने फिजिकल वेरिफिकेशन के दौरान इस मामले का खुलासा किया है। मामले में विभाग के एक कर्मचारी और वेंडर के खिलाफ एफ आई आर दर्ज कराई गई है। कलेक्टर डॉक्टर इंद्रजीत ने आदेश जारी करते हुए एक कर्मचारी को निलंबित कर दिया है। banswada कोषाधिकारी हितेश गौड़ ने banswada के कोतवाली थाने में मंगलवार को एक मामला दर्ज कराया है। गौड़ ने कार्यालय के स्टोर इंचार्ज नारायण लाल यादव और स्टाम्प वेंडर आशीष जैन के खिलाफ कोतवाली थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई है। मामला दर्ज होने के बाद पुलिस भी इस मामले की जांच में जुट गई है। प्रारंभिक तौर पर नारायण लाल यादव और आशीष जैन सहित दो अन्य लोगों को हिरासत में भी लिया गया है। पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है। साथ ही स्टाम्प वेंडर के घर से इस मामले से जुड़ा सामान भी बरामद किया गया है। मामले में देवीलाल मीणा का कहना है कि इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, जांच में जो भी तथ्य सामने आएंगे उसके बारे में भी मीडिया को अवगत कराया जाएगा। बहरहाल जिला कोषाधिकारी गौड़ के मुताबिक उन्होंने तेईस फरवरी को पदभार ग्रहण किया था। इसके बाद स्ट्रांग रूम में रखे स्टाम्प की भौतिक सत्यापन के लिए एक कमेटी का गठन किया गया था। कमेटी की जांच में सामने आया कि ऑनलाइन जो स्टॉक दिखाई दे रहा है, ऑनलाइन जो स्टाफ हमारे हिसाब से उपलब्ध होना चाहिए, उसके मुताबिक स्ट्रांग रूम में फिजिकल जो स्टाम्प रखे हुए हैं उनमें काफी अंतर है। इसके बाद इस पूरे मामले की जब छानबीन की गई, सत्यापन किया गया, तो भौतिक सत्यापन के दौरान पांच करोड़ तेईस लाख अट्ठासी हजार पांच सौ ग्यारह रुपए की लागत के स्टाम्प मौके पर मौजूद ही नहीं मिले।
जबकि ऑनलाइन स्टॉक में ये स्टाम्प कार्यालय के पास दिखाई दे रहे हैं। जिला कोषाधिकारी ने इस गबन के मामले में स्टोर कीपर नारायण लाल यादव और स्टाम्प वेंडर आशीष जैन की मिली भगत मानते हुए रिपोर्ट दर्ज कराई है। पुलिस पूरे मामले की तफ्तीश कर रही है।
कि हमारे नए ट्रेजरी ऑफिसर ने ज्वाइन किया था फरवरी में, तो ट्रेजरी ऑफिसर ज्वाइन करने के बाद फिजिकल इंस्पेक्शन करता है स्टाम्प्स और टिकट्स का। तो उनको प्राइमा फेसी लगा कि जो सिस्टम के अंदर दर्ज स्टाम्प है और फिजिकली उपलब्ध स्टाम्प है उसमें कोई अंतर है। उसकी जांच के लिए फिर उन्होंने कमेटी का गठन किया। तो फाइनली उनको जो अंतर सामने आया तो उसके आधार पे पुलिस ने एफ आई आर दर्ज करवाई है। तो एफ I R के बाद जो दोषी कार्मिक है उसको पुलिस ने डिटेन किया है। साथ में संदिग्धता के चलते हुए एक स्टाम्प वेंडर को भी डिटेन किया है और विभागीय कार्रवाई के तहत इस कार्मिक को निलंबित कर दिया है और इसके खिलाफ विभागीय जांच प्रारंभ कर दी।
A one Senior Secondary School, a legend in school education. Co-education English medium with commerce and science stream. School aims at all-round development of children. School aims to create genuine interest for education through playway and audio-visual modes, be able to make sensible choice between right and wrong. Well-equipped physics lab, chemistry lab, biology and computer lab, spacious library and reading room, round-the-clock C C T V surveillance by the management. Admission open for nursery to twelfth. A one Senior Secondary School, one North Ayod, University Road, Udaipur.
चलते चलते एक बड़ी खबर सामने आई है। उदयपुर के फतेह सागर झील पर एक युवती द्वारा कूद कर अपनी जीवन लीला समाप्त करने का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है शाम के समय जब लोग आस पाल पर घूम रहे थे, इसी दौरान फतेह सागर झील की पाल से एक युवती के तालाब में छलांग लगाने की आवाज सुनाई दी। इसी दौरान पाल के पास पहुंचे लोगों ने इस युवती को देखकर चिल्लाना शुरू किया और उस युवती को बचाने की कोशिशें शुरू की गई, लेकिन युवती गहरे पानी में चली गई थी। ऐसे में उसे बचाने की कोशिशें भी असफल हो गई। इसके बाद पुलिस को सूचना दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस और सिविल डिफेंस की टीम ने युवती के शव को झील से बाहर निकाला है। पुलिस ने शव को मोर्चरी में रखवाकर इस युवती की शिनाख्त करने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। उदयपुर की फतेह सागर झील पर युवती को पानी से बाहर निकालने का ये नज़ारा बुधवार शाम का है। बताया जा रहा है यहाँ पर घूम रहे शहरवासियों ने अचानक इस युवती को पानी में छलांग लगाते हुए देखा तो सभी के होश उड़ गए। लोगों ने इस युवती को बचाने की भरसक कोशिशें भी की, लेकिन गहरे पानी में चले जाने के चलते इस युवती को बचाने की कोशिशें कामयाब नहीं हो पाई। बहरहाल सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस और सिविल डिफेंस की टीम ने इस युवती के शव को पानी से बाहर निकाला। बताया जा रहा है युवती ने गहरे नीले रंग की जीन्स पहन रखी है और ऑफ वाइट कलर का कुर्ता पहना हुआ है, फ्रॉक कह सकते हैं। इस फ्रॉक पर लाल कलर की छोटी छोटी बिंदियों की डिजाइन बनी हुई है। युवती के हाथ में सोने जैसी वस्तु की एक अंगूठी भी पहनी हुई है। बहरहाल पुलिस इस युवती की शिनाख्त करने की कोशिश में जुटी हुई है। शिनाख्त पूरी होने के बाद ही पता चल पाएगा कि इस हादसे के पीछे कारण क्या थे। दूसरे चरण में उदयपुर, banswada सहित तेरह लोकसभा सीटों पर चुनाव संपन्न हो चुके हैं, यानी मतदान संपन्न हो चुका है। ऐसे में अब लोग इन लोकसभा सीटों पर जीत हार का कयास लगाने में जुटे हुए हैं। वहीं सभी लोग जहां जीत हार का अंदाजा लगाने में जुटे हुए हैं, वहीं banswada सीट पर बड़ा उलटफेर होने की जानकारी सामने आ रही है। कई लोग banswada सीट पर राजकुमार रोत की जीत को पक्की बता रहे हैं। वहीं पर banswada से भाजपा उम्मीदवार महेंद्रजीत सिंह मालविया अपनी जीत पक्की मानकर चल रहे हैं। उनका कहना है कि मैं अपनी जीत को लेकर पूरी तरह आश्वस्त हूं। चार जून को सिर्फ इसका ऐलान होना बाकी है। banswada dungarpur लोकसभा सीट पर दूसरे चरण के तहत मतदान हो चुका है। जनता ने अपना फैसला दे दिया है। नेताओं का भविष्य ई वी एम में कैद हो चुका है। लेकिन banswada dungarpur लोकसभा सीट पर भाजपा प्रत्याशी महेंद्रजीत सिंह मालविया अभी से अपनी जीत को लेकर पूरी तरह आश्वस्त दिखाई दे रहे हैं। उनका कहना है कि जनता प्रधानमंत्री के विकास और मेरे वागड़ के प्रति विजन के साथ है। जनता का आशीर्वाद मुझे भरपूर मिला है। वहीं जनता के दिए गए प्यार को देखते हुए सट्टा बाजार भी मेरे फेवर में ही बोल रहा है। मालवीय ने कहा कि विपक्ष के पास अब खाली जनता को तोड़ मरोड़ कर भ्रामक वीडियो बनाकर गुमराह करने का काम रह गया है। जनता अब समझ चुकी है कि विपक्ष के पास गुमराह करने के अलावा कोई काम नहीं बचा है। आगामी चार जून को नतीजा आएगा, पेटी खुलेगी तो विपक्ष की नींद उड़ जाएगी, ये कहना है भाजपा प्रत्याशी महेंद्रजीत सिंह मालविया का। वहीं आपको बता दें, राजकुमार रोत बी ए पी से उम्मीदवार हैं। कांग्रेस पार्टी के द्वारा उनको समर्थन दिया गया है। ऐसे में कई लोग राजकुमार रोत को इस सीट से जीता हुआ मान रहे हैं। बहरहाल मतदान यानी चुनाव या मतों की गणना होने के बाद फैसला किसके पक्ष में आएगा, ये चार जून को मतगणना पूरी होने के बाद ही पता चल पाएगा। सुनिए महेंद्रजीत सिंह मालविया का अपनी जीत के आश्वासन को लेकर क्या कहना है।
एक एक तरह से हताशा है। जो हथकंडे वो अपना सकते हैं वो अपनाने की कोशिश कर रहे हैं।
लेकिन इससे कुछ होने वाला नहीं। नारा दिया है चार सौ पार का और एक बार फिर देश का प्रधानमंत्री तीसरी बार बनेंगे, वो नारा सफल। मैं बार बार कह रहा हूँ कि चुनाव हम जीत रहे हैं। प्रधानमंत्री जी स्वयं इक्कीस तारीख को यहाँ आए थे और उन्होंने कहा था कि banswada को रेल लानी है। हमने बात नहीं कही, इससे पहले प्रधानमंत्री जी इस बात को बोल दिया। हमारी दूसरी प्राथमिकता है कि जब banswada सिंचित क्षेत्र हो गया है तो dungarpur को भी हम, चाहे माही का पानी जाए या माही नदी के ऊपर जो पानी बह के जा रहा है उस पानी को रोक कर हम बड़े बड़े एनीकटों का निर्माण करें और dungarpur के तीनों विधानसभा क्षेत्र है, सागवाड़ा, चौरासी और dungarpur को हम सिंचाई और पेयजल के लिए पानी लेके जाएं। ये हमारी बहुत पहली प्राथमिकता हम।
पूनम फर्नीचर इकतीस वर्षों से आपकी सेवा में। Office, hospitals, hotels, college, corporate और सभी तरह के गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में टर्न की प्रोजेक्ट्स विशेषज्ञ पूनम फर्नीचर्स आपके लिए लाए हैं zero down payment, zero percent ब्याज पर आसान ऋण योजना। घर के आंगन से लगे ससुराल का हर कोना। पूनम फर्नीचर के बिना बिटिया ससुराल न जाए। Poonam furnitures, Hiran Magri, sector five, main road, Udaipur.
आइए रुख करते हैं अगली खबर का। शहर के प्रतापनगर थाना इलाके में बुधवार को सुबह एक शव मिलने की सूचना मिलने से सनसनी फैल गई। सूखा नाका तालाब में शव दिखाई देने पर वहां मौजूद लोगों ने इसकी सूचना तुरंत पुलिस को दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने तालाब के किनारे पानी में तैर रहे शव को गोताखोरों की मदद से बाहर निकाला। शव की पहचान ढीकली निवासी भगवती लाल गमेती के रूप में हुई है। पुलिस द्वारा मृतक के परिजनों को भी इसकी सूचना दी गई थी। इसके बाद मौके पर पहुंचे परिजनों ने शव की शिनाख्त करते हुए बताया कि यह शव भगवती लाल का ही है, लेकिन उन्होंने भगवती लाल की हत्या किए जाने का अंदेशा जताते हुए पूरे मामले की जांच करने का निवेदन किया है। उन्होंने पुलिस से इस पूरे मामले की तफ्तीश करते हुए सच्चाई पता लगाने की गुहार लगाई है। बताया जा रहा है ये शव दो से तीन दिन पुराना है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही पता चल पाएगा कि मौत के असली कारण क्या थे, यह हत्या है या आत्महत्या का मामला है। आइए नजर डालते हैं अगली खबर पर। उदयपुर में एक बार फिर से क्रिकेट की बहार दिखाई देगी। जून माह के पहले सप्ताह में उदयपुर प्रीमियर लीग का भव्य आगाज होने जा रहा है। इस टीम इस मैच में छह टीमें हिस्सा ले रही हैं। शहर में निजी होटल में आयोजित एक प्रेस वार्ता के दौरान प्रीमियर लीग के पी आर चंद्रा ने बताया कि टूर्नामेंट डे नाइट टूर्नामेंट होगा। इसका पहला मैच शाम चार बजे शुरू होगा, जबकि दूसरा मैच रात्रि आठ बजे से शुरू होगा। सभी मैच शिकारवाड़ी मैदान पर खेले जाएंगे। उदयपुर क्रिकेट एसोसिएशन के सचिव महेंद्र शर्मा ने बताया कि टूर्नामेंट का मुख्य लक्ष्य उदयपुर की प्रतिभाओं को राष्ट्रीय स्तर तक पहुंचाने के लिए प्लेटफॉर्म प्रदान करना है। उन्होंने बताया कि जो खिलाड़ी खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन करेंगे उन्हें इस टूर्नामेंट के माध्यम से चयन करते हुए हर तरह से सपोर्ट किया जाएगा ताकि वे नेशनल लेवल तक जाकर इस आयोजन का लाभ ले सकें। उनका कहना है कि इस आयोजन का मुख्य उद्देश्य उभरते हुए खिलाड़ियों को उचित प्लेटफॉर्म प्रदान करना है, जिसके जरिए उन पर उन लोगों की नज़र पड़ सके जो उभरते हुए खिलाड़ियों की तलाश में जुटे हुए हैं। हंड्रेड स्पोर्ट्स नामक कंपनी द्वारा ये टूर्नामेंट कराया जा रहा है। हंड्रेड स्पोर्ट्स के रविंद्र सिंह भाटी ने बताया कि इस टूर्नामेंट की थीम हूबहू I P L match जैसी ही होगी। सभी मैच बीस बीस ओवर के होंगे। छह टीमों के बीच कुल पंद्रह मैच खेले जाएंगे। उसके बाद सेमीफाइनल और फाइनल मैच खेला जाएगा। सभी टीमें अपनी अलग अलग ड्रेस कोड में दिखाई देंगी। टूर्नामेंट में विजेता टीम को पांच लाख रुपए जबकि रनर अप टीम को तीन लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाएगा। मैन ऑफ the series को एक लाख रुपए और हर मैच में मैन ऑफ the match रहने वाले खिलाड़ी को पांच हजार रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाएगा। सभी खिलाड़ियों को उचित मैच फीस भी दी जाएगी। सभी टीमों में आइकन के रूप में राजस्थान की तरफ से I P L, Ranji एवं स्टेट खेलने वाले खिलाड़ियों के साथ उदयपुर के खिलाड़ियों को खेलने का मौका भी दिया जाएगा।
उदयपुर जिला क्रिकेट संघ व हंड्रेड स्पोर्ट्स मैनेजमेंट की तरफ से उदयपुर में पहली बार उदयपुर प्रीमियर लीग का आयोजन करने जा रहे हैं। हम हमारा प्रयास है कि उदयपुर की जो प्रतिभाएं हैं उनको राष्ट्रीय स्तर पर जो हमारे बड़े खिलाड़ी हैं I P L और रणजी ट्रॉफी के खिलाड़ियों के साथ खेलने का मौका मिले। जून के प्रथम सप्ताह में आयोजित करेंगे। इस प्रतियोगिता के मैच डे नाइट होंगे। इसमें प्रथम मैच तीन बजे और शाम का मैच सात बजे स्टार्ट होगा। डे नाइट शिकारवाड़ी ग्राउंड पर ये सारे मैच होंगे, क्योंकि यहाँ पर लाइटों की जो सुविधा है बहुत उत्कृष्ट सुविधा है। सभी खिलाड़ियों को प्रयास किया जाएगा कि हर टीम के साथ एक एक आइकॉन प्लेयर के रूप में I P L जो अभी खेले हैं खिलाड़ी वो शामिल किए जाएं।
आदरणीय महेंद्र शर्मा जी, जो कि यू डी सी ए के ऑनरी सेक्रेटरी हैं, उन्होंने उदयपुर डिस्ट्रिक्ट के खिलाड़ियों के लिए एक उत्कृष्ट और एक उनके प्रतिभा को आगे बढ़ाने की जो एक योजना बनाई कि उनके लिए एक ऐसा प्रतियोगिता एक करी जाए जैसे कि I P L की तर्ज पे उनको भी मौका मिले और उसके माध्यम से वो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जा सकें। तो हमारी कंपनी की तरफ से हमने उनसे इस विषय में मुलाकात करी। उनकी पूरी योजना को सुनने के बाद, उनकी सारी प्लानिंग और पूरी तैयारियों से रूबरू होने के बाद हमारी कंपनी ने निर्णय लिया कि आदरणीय महेंद्र जी शर्मा जी के इस प्रयास को हम मिलकर सफल बनाएंगे।
आइए एक बार फिर रुख करते हैं राजसमंद जिले का। राजसमंद की कांकरोली थाना पुलिस ने भीलवाड़ा जिले के दो शातिर बदमाशों को गिरफ्तार किया है। इन बदमाशों के पास से पुलिस ने एक अवैध पिस्टल और छुर्रा बरामद किया है। आपराधिक गतिविधियों की रोकथाम के लिए चलाए जा रहे अभियान के तहत नाकाबंदी की गई थी। इस नाकाबंदी के दौरान स्कॉर्पियो कार को रुकवाने की कोशिश की गई तो वो कार में सवार लोग नाकाबंदी तोड़कर भागने की कोशिश करने लगे। ऐसे में उन्हें रोककर पकड़ा गया और जब कार की तलाशी ली गई तो कार में मौजूद आरोपियों के पास एक अवैध पिस्टल और जिंदा कारतूस के साथ एक छुर्रा भी बरामद हुआ। कांकरोली पुलिस थाना इंचार्ज हनुवंत सिंह सोडा ने बताया कि आपराधिक गतिविधियों की रोकथाम और बदमाशों की धरपकड़ के लिए विशेष अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के तहत कांकरोली पुलिस ने भीलवाड़ा के विभिन्न मामलों में वांछित दो बदमाशों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। नाकाबंदी के दौरान इन दोनों आरोपियों के पास तलाशी ली गई थी। तलाशी के दौरान एक अवैध पिस्टल और एक छुरा जब्त किया गया है। पुलिस ने प्रतापपुरा पुलिया के पास नाकाबंदी की हुई थी। इसी दौरान भीलवाड़ा की ओर से आ रही बिना नंबर की काले रंग की स्कॉर्पियो गाड़ी को रुकवाया गया था, जिस पर ये स्कॉर्पियो का चालक नाकाबंदी तोड़कर पुनः भीलवाड़ा की ओर से भागने लगा। भीलवाड़ा की ओर भागते हुए इस स्कॉर्पियो चालक को रोककर पकड़ा गया। जब कार की तलाशी ली गई तो इसमें मौजूद युवक के पास एक अवैध पिस्टल और एक छुरा बरामद हुआ। बहरहाल पुलिस इस पूरे मामले की तफ्तीश कर रही है। वहीं पुलिस ने बताया कि रेलवे ब्रिज के ऊपर दीवार से भागते समय ये स्कॉर्पियो कार टकराकर क्षतिग्रस्त हो गई। इसके बाद स्कॉर्पियो में सवार दोनों बदमाश गाड़ी से उतरकर भागने लगे, जिनको पुलिस ने पीछा करके पकड़ लिया। पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार किए गए आरोपियों में मुरली उर्फ राहुल पुत्र भागीरथ कुमावत, जो कि अट्ठाईस ए बीस बापूनगर थाना प्रतापनगर भीलवाड़ा का रहने वाला है, और उन्नीस वर्षीय मयंक तापड़िया पुत्र ओम प्रकाश जटिया को गिरफ्तार किया है। Mayank Tapadia new housing board Shastri Nagar थाना कोतवाली भीलवाड़ा का रहने वाला है। पुलिस के अनुसार गिरफ्तार बदमाशों के खिलाफ विभिन्न थानों में करीब पंद्रह प्रकरण दर्ज हैं। पुलिस ने बताया कि मुरली उर्फ राहुल भीलवाड़ा में डबल जीरो सेवन नाम की गैंग चलाता है और इस गैंग का सरगना भी है। साथ ही उन्होंने बताया कि मुरली खुद को लॉरेंस बिश्नोई गैंग का सदस्य बताकर लोगों को डरा धमकाकर उनके हफ्ता वसूली करने का काम भी करता है। आइए रुख करते हैं सलूम्बर जिले का। सलूम्बर जिले के लसाड़िया क्षेत्र में मूंग के खेतों और जंगल में लगी आग के चलते मूंग के खेत पूरी तरह जलकर राख हो गए। वहीं इस आग के चलते पंद्रह हेक्टेयर जंगल भी स्वाहा हो गया। लसाड़िया उपखंड क्षेत्र के शोभाजी का गुड़ा के वेला फला के खेतों में यह आग लगी थी। इस आग को बुझाने के लिए दमकल विभाग की टीमें मौके पर पहुंची। आग पर काबू पाया गया। तब तक खेत और उसमें उगा हुआ मूंग पूरी तरह जलकर राख हो चुका था। वहीं इस आग की जद में आया पंद्रह हेक्टेयर जंगल भी स्वाहा हो गया। खेतों और जंगलों में लगी हुई इस आग की सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंचे भींडर के दमकल वाहनों और कर्मचारियों ने आग पर काबू पाने की कोशिश शुरू की। इसी दौरान ये आग कुछ घरों की तरफ भी बढ़ती हुई दिखाई दी। इसके बाद तुरंत एक्शन में आए ग्रामीणों ने मौके पर पहुंचकर आग को काबू पाने की कोशिश की। घरों की तरफ इस आग को बढ़ने से रोका गया। वहीं दमकल विभाग की टीम भी मौके पर पहुंच गई। कड़ी मशक्कत के बाद दमकल विभाग की टीम ने इस आग पर काबू पाया, लेकिन तब तक मूंग का खेत और करीब पंद्रह हेक्टेयर जंगल आग की चपेट में आकर स्वाहा हो चुके थे। जिन लोगों पर बाल मजदूरी को रोकने और रुकवाने की जिम्मेदारी है, उन्हीं के आयोजन में बाल मजदूरी करने की शिकायत मिली है। बताया जा रहा है मावली में प्रधान के रूप में नियुक्त किए गए उप प्रधान के सम्मान में एक भोजन समारोह का आयोजन किया गया था। इस दौरान कैटरिंग का काम करते हुए कुछ बच्चों को देखने के बाद इनकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल करते हुए इसकी शिकायत की गई है। बहरहाल इस मामले में जब हमने जिम्मेदारों से बात की तो वे पल्ला झाड़ते हुए दिखाई दिए। हालांकि बी डी ओ का कहना है कि फिलहाल ये मामला उनके संज्ञान में नहीं आया है। अगर इस तरह की शिकायत मिलेगी तो इसकी जांच के लिए वे अपने उच्च अधिकारियों को जरूर लिखेंगे और उचित कार्रवाई भी करवाएंगे। कैटरिंग का काम कर रहे इन बच्चों के चेहरे तो हम आपको नहीं दिखा सकते, लेकिन ये बताया जा रहा है कि ये बच्चे अवयस्क बच्चे हैं और कैटरिंग के काम के दौरान मजदूरी करते हुए देखे जाने के बाद इनकी तस्वीरें लेकर पत्रकार और कुछ सामाजिक संगठनों ने इसकी शिकायत की है। बताया जा रहा है मावली उप प्रधान नरेंद्र चंडालिया को प्रधान का पदभार ग्रहण कराने की खुशी में आयोजित समारोह में एक भोजन का आयोजन किया गया था। इसी दौरान ये तस्वीरें खींची गई हैं। पंचायत समिति में आयोजित इस समारोह में कैटरिंग का काम कर रहे बच्चों को बाल मजदूरी करने का अंदेशा होने के चलते इनकी तस्वीरें न्यूज़ इक्यानवे को भी प्रेषित की गई हैं और लोगों ने शिकायत की है कि बाल मजदूरी अगर जिम्मेदारों की देखरेख में हुई है तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। बहरहाल इस बारे में न्यूज़ इक्यानवे ने जब मावली विकास अधिकारी शैलेंद्र खींची से बातचीत की तो उनका कहना था कि फिलहाल ये मामला मेरे संज्ञान में नहीं आया है, लेकिन अगर इस तरह का मामला है तो वे इसे ज़रूर दिखवाएंगे और अपने उच्च अधिकारियों के साथ एस डी एम को इसकी शिकायत करेंगे ताकि इस मामले में कार्रवाई की जा सके। इस पूरे मामले में जब हमने नवनियुक्त प्रधान नरेंद्र जैन से इस बातचीत की तो उन्होंने भी इस मामले में पल्ला झाड़ते हुए कहा कि बाल मजदूरी मेरे कार्यक्रम में नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि हो सकता है कुछ बच्चे कोल्ड ड्रिंक्स और आइसक्रीम खाने के बहाने कार्यक्रम में आए हों और उनके फोटो खींच लिए गए हों, लेकिन आपको बता दें कि इन बच्चों के हाथ में पूड़ियों का भगोना उठाते हुए फोटो खींचे गए हैं। कैटरिंग का काम करते हुए इन बच्चों के फोटो खींचकर न्यूज़ इक्यानवे को भी भेजे हैं और कुछ पत्रकारों ने भी इन तस्वीरों को सहेजा है। बहरहाल लोगों का कहना है कि अगर जिम्मेदारों की आंखों के सामने बाल मजदूरी हुई है तो इसकी जांच होनी चाहिए और जो इस बाल मजदूरी के जिम्मेदार हैं उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। देखना यह है कि इस मामले की जांच होती है और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई होती है या नहीं। आइए चलते चलते एक बार फिर नजर डालते हैं अभी तक की टॉप हेडलाइंस पर।
GITS, your pathway to bright future. Experience a new era in technical education. Building excellence for building a future. Geetanjali Institute of Technical Studies, Airport Road, Dabok, Udaipur, Rajasthan.
Banswada में बड़ा स्टाम्प घोटाला आया सामने, पांच करोड़ तेईस लाख अट्ठासी हजार के स्टाम्प गायब, दो लोग हिरासत में। मजदूरों के हक की आवाज बुलंद करते हुए संगठनों ने निकाली रैली, शोषण होने और आवाज दबाने का लगाया आरोप। फतेह सागर झील में युवती ने लगाई छलांग, शव की शिनाख्त के प्रयास में जुटी पुलिस। और जेके टायर प्रबंधन के खिलाफ इंटक ने खोला मोर्चा, हक की आवाज उठाने पर मजदूरों को डराने, धमकाने और झूठे मुकदमे दर्ज कराने का आरोप। तो ये थी Prime Time की बड़ी खबरें। टी टाइम में कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिए इजाजत पूरी न्यूज़ इक्यानवे टीम को और देखते रहिए न्यूज़ इक्यानवे राजस्थान। नमस्कार।
Prime time bulletin के प्रायोजक हैं।
Earth Skin and Fitness Center,
Bharat का पहला व एकमात्र Q A I accredited centre.
U S F D A and European Union approved equipments. Earth Building, Madhuban, Udaipur.
ये है चैनल इक्यानवे प्लस नेटवर्क और आप देख रहे हैं न्यूज़ इक्यानवे। न्यूज़ इक्यानवे, आवाज हम सबकी।